नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant ने डूबते सूर्य को दिया अर्घ, Ranchi के हटनिया तालाब पर की उपासना। लोक आस्था के महापर्व छठ की महिमा ऐसी है कि श्रद्धा और भक्ति भाव में हर व्यक्ति समाहित हो जाता है। आम हो या खास, सभी पवित्रता के बंधन में बंध जाते हैं। इस महापर्व के मौके पर हेमंत सोरेन भी अपनी धर्मपत्नी कल्पना सोरेन और दोनों बेटों के साथ हटनिया तालाब घाट पर एक हजार श्रद्धालुओं के बीच पहुंचे। उन्होंने न्यू पुलिस लाइन निवासी और मजदूरी करने वाले मनोज शाह की पत्नी और वर्ती अलका देवी के परिजनों के साथ सूर्य को अर्घ अर्पित कर आशीर्वाद लिया। इस दौरान मुख्यमंत्री ने छठी मैया से राज्य की उन्नति और राज्यवासियों के सुख समृद्धि, खुशहाली, शांति और निरोग जीवन की प्रार्थना की है। इस दौरान हेमंत सोरेन ने कहा है कि छठ पर्व की अलौकिक परंपरा निभाने की संस्कृति सदियों से चली आ रही है। इस महापर्व में सभी तरह के फासले मिल जाते हैं। छठी मैया के लिए हर कोई समर्पित भाव से अपनी सेवा देता है। वहीं छठ व्रती छत्तीस घंटे का निर्जला उपवास रहकर भगवान भास्कर की उपासना करते हैं। राज्यपाल और Cm Hemant ने दी छठ की शुभकामनाएं। महापर्व छठ को लेकर पुलिस और प्रशासन ने अपनी तरफ से पूरी व्यवस्था की है। वहीं सामाजिक संगठनों ने भी छठ पर्व को लेकर कई तरह की तैयारियां की है। इसी बीच Jharkhand के जनप्रतिनिधियों ने लोगों को छठ पर्व की शुभकामनाएं दी है। बता दें, छठ पर्व की शुभकामनाएं देते हुए Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर किया, सभी देशवासियों को लोक आस्था एवं भगवान सूर्य की उपासना के महापर्व छठ की हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। यह पर्व सभी के जीवन में सुख, शांति और समृद्धि लेकर आए, यही सूर्य देव एवं छठी मैया से प्रार्थना है। जय छठी मैया। भारत की हार के बाद बुरी तरह टूटे विराट कोहली। रविवार को खेले गए इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच के वर्ल्ड कप में भारत को हार का सामना करना पड़ा। जहां पूरे देश को इंडिया की जीत की उम्मीद थी, वहीं हार के बाद पूरा माहौल ही बदल गया। विराट कोहली ने मैच में अपना बेस्ट देने की कोशिश की, लेकिन ऑस्ट्रेलिया से जीतने में टीम इंडिया चूक गई। राहुल ने जहां छियासठ रन बनाए, वहीं विराट चौवन रन बनाकर पेवेलियन लौट गए। मैच के बाद अनुष्का शर्मा के साथ उनकी कुछ तस्वीरें सामने आई है। बता दें, भारत ने ऑस्ट्रेलिया के सामने जीत के लिए 240 रनों का छोटा सा गोल रखा था, जिसमें विरोधी टीम को आसानी से जीत मिल गई है। ऑस्ट्रेलिया छह विकेट से जीत गई, जिसके बाद इंडियंस को मायूसी का सामना करना पड़ा। वहीं मैच के बाद विराट कोहली की अनुष्का के साथ कुछ तस्वीरें सामने आई, जिसमें एक्ट्रेस अपने पति को हिम्मत देती नजर आ रही हैं।
देश में पुरुष आयोग और हेल्पलाइन नंबर जारी करने की मांग। अंतर्राष्ट्रीय पुरुष दिवस पर राजधानी Ranchi में समाज के उन पुरुषों ने प्रदर्शन किया जो किसी न किसी रूप में महिलाओं द्वारा प्रताड़ित किए गए हैं। महिलाओं के लिए बने विशेष कानूनी प्रावधान की तरह पुरुषों के लिए भी विशेष कानून आयोग और हेल्पलाइन नंबर जारी करने की मांग इन पुरुषों ने की है। सेवा इंडियन फैमिली की Jharkhand इकाई द्वारा परमवीर अल्बर्ट एक्का चौक पर किए गए इस प्रदर्शन का उद्देश्य एक तरफ जहां के महिला प्रताड़ना को लेकर पुरुषों को जागरूक करना है, वहीं सरकार के समक्ष यह मांग भी मजबूती से रखने का है कि सिर्फ महिलाएं प्रताड़ित नहीं होती, बल्कि पुरुष भी घरेलू हिंसा, महिला प्रताड़ना और धारा चार सौ अंठानवे एक के दुरुपयोग का शिकार होते हैं। भारत की हार पर आया पीएम मोदी का रिएक्शन। गुजरात के अहमदाबाद में रविवार को आईसीसी क्रिकेट विश्व कप के फाइनल मुकाबले में टीम इंडिया की हार पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रतिक्रिया आई है। पीएम मोदी ने अपने एक्स हैंडल पर लिखा, प्रिय टीम इंडिया, विश्व कप के दौरान आपकी प्रतिभा और दृढ़ संकल्प उल्लेखनीय था। आपने बहुत अच्छे जज्बे के साथ खेला और देश को बहुत गौरव दिलाया। हम आज और हमेशा आपके साथ खड़े हैं। पीएम मोदी ने विश्व कप में जीतने वाली ऑस्ट्रेलियाई टीम को लेकर भी एक पोस्ट किया। उन्होंने ऑस्ट्रेलियाई टीम को बधाई दी। पीएम मोदी ने लिखा, विश्व कप की शानदार जीत पर ऑस्ट्रेलिया को बधाई। पूरे टूर्नामेंट में उनका प्रदर्शन सराहनीय रहा, जिसका समापन शानदार जीत के रूप में हुआ। ट्रेविस हेड को आज उनके उल्लेखनीय खेल के लिए बधाई। नौकरी के लिए पिता की हत्या कराने का प्रयास किया गिरफ्तार। Jharkhand पुलिस ने रविवार को बताया है कि सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड के कर्मचारी पर हुए हमले के मामले में उनके बेटे को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस ने बताया है कि अनुकंपा के आधार पर नौकरी पाने के लिए आरोपी ने पिता की हत्या का प्रयास किया और हमलावरों को इसके लिए पैसा दिया था। पुलिस ने बताया है कि सीसीएल कर्मचारी रामजी मुंडा को 16 नवंबर को रामगढ़ जिले के मटकामा चौक पर दिन दहाड़े मोटरसाइकिल सवार अज्ञात हमलावरों ने गोली मार दी थी। गंभीर हालात में उन्हें रामगढ़ में एक अस्पताल में भर्ती कराया गया और फिलहाल Ranchi में उनका इलाज जारी है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री अश्विनी चौबे पर बिफरे झामुमो कांग्रेस। केंद्रीय पर्यावरण राज्य मंत्री अश्विनी चौबे के एक बयान पर Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने तीखी प्रतिक्रिया दी है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय प्रवक्ता और केंद्रीय कमेटी सदस्य मनोज पांडे ने कहा है कि दरअसल केंद्रीय मंत्री पर बढ़ते उम्र का असर है, उन्हें हेमंत सोरेन सरकार के जन कल्याणकारी कार्य नहीं दिख रहे हैं। गोड्डा में दिए गए बयान पर तीखी प्रतिक्रिया देते हुए मनोज पांडे ने कहा है कि केंद्रीय मंत्री को यह कहते हुए खराब भी नहीं लगता कि केंद्र राज्य को पैसा दे रही है। हकीकत यह है कि Jharkhand के हक का एक लाख अड़तीस हजार करोड़ रुपए केंद्र पर बकाया है, उस पर उनकी बोली नहीं निकलती। जिस बिहार में लंबे दिनों तक भाजपा शासन में थी, वहां सड़कों की क्या स्थिति थी और वर्तमान में उत्तर प्रदेश में सड़कों का क्या हाल है, यह अश्विनी चौबे को बताना चाहिए।
लातेहार के रेलवे कैंप में अंधाधुंध फायरिंग। लातेहार के बालूमाथ थाना के महज दो किलोमीटर दूर बालूमाथ Ranchi मुख्य पथ पर स्थित एनसीपीआर कैंप पर शुक्रवार देर रात अज्ञात अपराधियों ने गोलीबारी की घटना को अंजाम दिया है। कंपनी में कार्यरत कर्मियों ने बताया है कि अज्ञात अपराधियों ने करीब 10 से 12 राउंड फायरिंग की, जिसके बाद हम सभी कर्मी कैंप में छुप गए। वहीं गोलीबारी की घटना की सूचना मिलने पर बालूमाथ थाना के थाना प्रभारी धर्मेंद्र महतो दल बल के साथ घटनास्थल पहुँचे, लेकिन तब तक अपराधी जंगल की ओर भाग गए। बता दें कि टोरी शिवपुर में तीसरा फ़ेज़ का काम कर रही कंपनी का यह कैंप बताया जाता है। वहीं इससे सिर्फ़ तीन दिन पहले मंगलवार की देर रात बालूमाथ थाना क्षेत्र के बुकरू स्थित साई कृपा कंस्ट्रक्शन कंपनी द्वारा मिट्टी के काम में लगे हाईवा पर अपराधियों द्वारा गोलीबारी की गई थी। गिरिडीह में पुलिस महिलाओं के बीच हाथापाई। गिरिडीह के घाटकुल पंचायत के मोहलीडीह गाँव में शनिवार को गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस साइबर अपराधी को पकड़ने पहुँची। इस दौरान पुलिस के साथ महिलाओं ने जमकर हाथापाई कर दी। इसमें थाना प्रभारी साकेत प्रताप देव को हल्की चोट आई है। महिलाओं के विरोध के बावजूद पुलिस साइबर अपराधियों को अपने साथ ले जाने में सफल रही। बता दें, बिहार के जमुई निवासी एक साइबर आरोपित अपनी ससुराल मोहलीडीह आया था। गुप्त सूचना पर गांडे पुलिस उक्त साइबर आरोपितों को गिरफ़्तार करने मोहलीडीह गाँव पहुँची। पुलिस जब युवक को हिरासत में लेने के लिए पहुँची, तब महिलाओं ने विरोध कर दिया। छठ घाट पर डूबने से बेटे की गई जान। सरायकेला खरसावां ज़िले के आदित्यपुर में छठ के दिन ही हृदय विदारक दुर्घटना हो गई। छठ कर रही मां का कोख उजड़ गया। आखिर अवैध बालू खनन माफिया के कारण कुलुप टांगा छठ घाट पर एक मां का कोख उजड़ गई है। यह दुर्घटना आरआईटी थाना क्षेत्र की है। बता दें, मार्ग संख्या ग्यारह जनता फ्लैट निवासी युवक रविवार को दोपहर करीब बारह बजे की है। युवक अपने दोस्त के साथ लुटुप टांग स्थित खरकई नदी के तट पर घाट बनाने गया था, जहां उसकी मां को छठ करना था। घाट बनाने के बाद अपने दोस्तों के साथ नदी में स्नान करने लगा। इसी दौरान वह गहरे पानी में चला गया। तब तक उसके दोस्त कुछ समझते, तब तक वह डूबने लगा। बराकर नदी में नहाने के दौरान डूबने से युवक की मौत। लोक आस्था का महापर्व छठ की खुशियाँ गम में बदल गई। धनबाद ज़िले के चिरकुंडा थाना अंतर्गत बराकर नदी में स्नान करने के दौरान एक युवक अंकित मिश्रा की मौत हो गई, जबकि दो युवकों को लोगों ने किसी तरह बचा लिया है। हादसे की जानकारी मिलते ही परिजन अस्पताल पहुँचे, जहाँ अंकित को देखते ही परिजनों के चित्कार से मातम पसर गया। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। घटना के बाद घटनास्थल पर पुलिस बल की तैनाती कर दी गई है। आपको बता दें कि मृतक अंकित मिश्रा के घर पर छठ महापर्व हो रहा है।
झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति का धरना समाप्त। कदमा उलियान स्थित नील सरोवर की जमीन पर अवैध निर्माण करने के विरोध में झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति का चल रहा धरना प्रदर्शन रविवार शाम को समाप्त हो गया। हालांकि प्रशासन की तरफ से कई बार वार्ता कर मामले को सुलझाने का प्रयास शनिवार से ही जारी था, परंतु आंदोलन कर रहे जेबीकेएसएस के सदस्य प्रशासन द्वारा दिए जा रहे आश्वासन से संतुष्ट नहीं थे। इस कारण संगठन के सदस्य अपनी मांगों को लेकर सरोवर परिसर में ही धरना पर बैठे थे। इधर संगठन के सदस्यों ने सरोवर के बीचों बीच लगाए गए फव्वारे को प्रशासन द्वारा नहीं हटाए जाने पर रविवार को खुद ही हटा दिया, जिसके बाद धरना समाप्त करने की घोषणा की गई। Ranchi में यहोवा के साक्षियों का तीन दिवसीय सम्मेलन। यहोवा के साक्षियों का तीन दिवसीय अधिवेशन Ranchi के Jharkhand स्टेट स्पोर्ट सोसाइटी में इस बात पर फोकस करते हुए संपन्न हुआ कि सब्र रखना मत छोड़िए। यहोवा के साक्षी ईसाई धर्म समूह का एक हिस्सा माने जाते हैं। यह समुदाय पिछले दिनों विश्व स्तर पर तब चर्चा में आया जब केरल के एर्नाकुलम में प्रार्थना सभा के दौरान एक कन्वेंशन सेंटर में विस्फोट से चार लोगों की मौत हो गई और दर्जनों घायल हो गए थे। बता दें 17 नवंबर से 19 नवंबर तक चले अधिवेशन में जेप्था तिर्की, प्रशांत बामनीकर वक्ताओं ने अलग अलग विषयों पर अपने विचार साझा किए, लेकिन चर्चा के केंद्र में रहा सब्र से पेश आओ। इस सम्मेलन में बताया गया है कि भाग दौड़ भरी जिंदगी और बदलते जीवन शैली के कारण इंसान अपनों से दूर हो रहा है। भ्रष्टाचार के आरोपितों पर विभाग मेहरबान। भ्रष्टाचार के आरोपितों के विरुद्ध जांच करने वाली राज्य सरकार की एजेंसी भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की जांच के रास्ते की बाधा स्वयं सरकार के विभाग ही है। ऐसे मामलों की संख्या कई दर्जन है जिसमें एसीबी की जांच एक कदम भी आगे नहीं बढ़ सकी। आरोपितों के विरुद्ध जांच की फाइलें विभागों में ही भटकती रह गई। इन्हीं मामलों में से सात मामले सामने आए हैं जिसमें एसीबी ने पीई दर्ज करने के बिंदु पर राज्य सरकार के मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग से पत्राचार किया। इस मामलों में मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने एसीबी को पीई दर्ज करने के लिए अनुमति तो नहीं दी, लेकिन इस मामले में आरोपित पदाधिकारी कर्मी के विरुद्ध जांच के बिंदु पर उसके पैतृक विभाग से ही मंतव्य के लिए पत्राचार कर दिया। पलामू में महापर्व छठ पर कोयल नदी तट पर गंगा आरती। रविवार की शाम को छठव्रती समय से पहले नदी पहुंच गई थी। वे नदी में उतरकर सूर्य की आराधना कर रही थी। कोयल नदी के तट पर टाउन हॉल घाट के पास भी काफी संख्या में छठव्रती पहुंचे और अस्ताचलगामी भगवान सूर्य को अर्घ दिया।
बता दें, कोयल नदी के तट पर अग्रसेन भवन के पास घाट में पलामू के प्रसिद्ध भजन गायक रामकिशोर पांडे और श्याम किशोर पांडे बंधुओं ने भजन संध्या में कई भक्ति गीत प्रस्तुत कर कोयल तट को भक्तिमय बना दिया। पलामू चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा व मेदिनीनगर नगर निगम की पूर्व मेयर अरुणा शंकर की ओर से पहली बार छठ के मौके पर कोयल नदी तट पर गंगा आरती का आयोजन किया गया। धन्यवाद।